सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटुब चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो गढ़े ही असानी से हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रहतास निमी है और आप सभी का स्वागत है हमारे यूटुब चैनल निमीजी नेट पर दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं classroom communication के बारे में कि हम किस तरह से effective classroom communication कर सकते हैं और इसमें से बहुत से question आए हैं दोस्तो और आगे भी आने के संभावना है यह बहुत important topic है तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना क्योंकि इसमें से बहुत से question आते हैं दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं communication model की कुछ basic communication model हम करने वाले हैं और इन में से अब question आने लग गए हैं ये जो question है अभी जून 2019 में आया है इससे related तो ये जो topic है हमारे लिए करना बहुत ज्यादा जरूरे है क्योंकि आगे भी इसमें से question आने के संभावना है तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना चली दोस्तों अब हम बात करते हैं classroom communication की ये हम किस तरह से बहतर कर सकते हैं देखे classroom communication के अंदर जो सबसे पहली बात आती है कि हमारा जो classroom communication उसका मुख्य उदेश से क्या है और इसमें से दोस्तों पहले भी दो बार question आ चुके हैं और आगे भी आने के संभावना है देखे जो हम classroom communication कर रहे हैं उसका मुख्य उदेश से संग्यानात्मक अनुच्छत्र अगर हम इंगलिस में बात करें तो इसे cognitive domain हम कहते हैं देखे इसका simple भासा में मतलब क्या है कि हमारा जो communication वो इस तरह का होना चाहिए कि बच्चे के इंदर घ्यान बढ़े उसमें समझ बढ़े उसमें आवेतन, вिसलेशन, संसलेशन करने की समता बढ़े देखे इसका मतलब क्या है कि बच्चे के अंदर आर्ग्यमेंट करने के समता है वो विक्सित हो बच्चे को अगर कोई बात बताई जाये तो वो उसके समझे सोचे समझे और अगर कोई बात उसे समझ में ना आए तो वो आर्ग्यमेंट करें टीचर के साथ कि टीचर ये बात इस तरह से भी हो सकती है यांगें हो सकती याने कि उसकि उपर अच्छे तरीक़ से विचार करें तो इस तरह की जो बते होते हैं उसे हम कहते है संज्यनात्मक प Glass help कहते हैं कोगनेटि guest होते हैं उसके अंदर मुख्य किन बातों का ध्यान रखना होता है एक टीचर को अब देखे सबसे पहली जो बात है वो हम करते हैं सिक्षार्थे में रूची पैदा करना अब टीचर का सबसे पहला काम यह है कि उसको इस तरह से कम्मिनिकेट करना चाहिए कि जो स्टूडेंट है उनको इंट्रेस्ट आए पढ़ने में मज़ा आए अगर मज़ा आएगा तभी वो अच्छे से पढ़ पाएगा और अगर कलास में अगर ऐसे ही बोर्यत साब माहूल होगा तो क्या होगा कि बच्चे को नींद आएगी और वो अच्छे से नहीं पढ़ पाएगा उसका ध जैसे यहां पे लिखे हुए कि सिक्सक जान भूज कर नाकारातमक सब्दों का प्रयोग करके भी छात्रों में रूची पैदा कर सकता है मैं नहीं जानता अब देखे कई बाते ऐसी होते हैं हम नेगटिव कहे देते भी देखो मुझे इसके बारे में नहीं पता आप बताईए स्टूडेंट में से आप में से कोई बताईए कि इस सवाल का जवाब क्या होगा मुझे नहीं पता इस तरह की बाते का है कि हम उनमें रूची पैदा कर सकते हैं रूची पैदा करने के बहुत से तरीके हो सकते हैं और आगे देखते हैं दोस्तों आगे हमारे पास विश्य सवस्तों को संगठित करना और गनाइज कंटेंट मैटर अब देखिए इसके अंदर क्या होता है कि पाठ्थे पुस्ता को तरक संगत धंग से सरंचित करना उसको एक कहानी के रूपे में प्रस्तूत करना तब पस्चात समस्या को सामने रखना अब देखिए इसका मतलब कि ढले है कि कोई भी बात समझाने के लिए ऐसे निए कि हम डायरेक्ट्रि कोई बात कह दे इसके लिए है कि हमें उससे कहानी बतानी चाहिए कोई example देना चाहिए और अगर हमारे पास कोई demon हो या कोई video हो तो वो हमें दिखानी चाहिए यानि कि उससे संबंदित जित्रा भी हमारे पास matter है वो एकठा करना चाहिए जिससे बच्चे को ज्यादा से ज्यादा अच्छे से अच्छा समझ में आ सके तो इसलिए ये जिरूरी है और आगे हम बात करते हैं दोस्तों आगे हमारे पास उदेश्य में अनुरूप पुनरावलोकन अब रिव्यू अकॉर्डिन टू अब इसके अंदर क्या होते हैं दोस्तों परमुख विचारों और अवधारणाओं को दोहराना चात्रों के उनके महतों पर बल देना मुखे ब को हमें कलास के अंदर बार बार दोहराना चाहिए उनको बार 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 रिलेट करना चाहिए अब जैसे मानके चली के हमने कुछ बात बता दी ठीक है और फिर हम कहीं घूमने जारे हैं बच्चों के साथ तो वहाँ पे अगर हमें उसका एक्जामपल मिले उसी चीज से रिल पराना चाहिए ताकि बच्चे के दिमाग में वह चीजे अच्छे से बैठ जाए तो यह होता है रिव्यू अकॉर्डिन टो अब्जेक्टिव और आगे दोस्तों परती पुष्टी यह देखी यह बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है हमारे लिए अब देखी परती पुष किया है या नहीं किया यानि कि उनको सभी तरह से बाक्ते पूछनी चाहिए फीडवैक लेना चाहिए कि क्या हमने आपको पढ़ाया वह आपको समझ में आया या नहीं आया और और भी कई तरह के फीडवैक हो सकते है जैसे कि कोई बच्चा हो खिड़की से बाहर देख रहा अगर हम उससे पूछेंगे तो वो बच्चा क्या की आगे से बाहर देखने की बहुत कम कोशिस करेगा तो इस तरीके से हमें फीद्वैक लेते रहना चाहिए और हमारी जो पढ़ाने का तरीका है उसमें भी feedback लेना चाहिए उनसे पूछना चाहिए कि क्या हम जो पढ़ारे वो सही पढ़ारे गलत पढ़ारे क्या है ये सबी बाते हमें पूछने चाहिए feedback का होना बहुत ज्यादा जिरूरी है और इसके इंदर कई तरह की बाते हैं दोस कोशन आये हैं अब देखी इसके अंदर मुख्य रूप से चार तरह के सिधान्तों में हम इसको बांट सकते हैं सबसे पहला सिक्सको के लिए टीचर के लिए सिधान्त क्या है मैसेज डिजाइन जो हम मैसेज दे रहें उसके लिए क्या सिधान्त है शिक्षन विदियो अथवादी आतम अवधारणा और आसपास के वातवरन के वारे में समवेदन सील होना अब इसके अंदर के हैं दोस्तों कि हमने जो धारणाई बना रखी है उसको जानने का प्रयास करना चाहिए वास्तों में सविकार करना चाहिए कि रियल्टी में क्या है अब जैसे मैंने आपको पहले भी बताये था एक चीज कि हम कई वार अवधारणा बना लेते कि ये जो बच्चा ये बहुत अच्छा बच्चा है और अगर कोई स्टूडेंट या कोई और आके हमें कहीं कि ये बच्चा इसमें ये कमी और उसकी बातों को हम नकार देते क्योंकि हमने उसके पहले अवधारणा बनाई हुई है तो अवधारणाओं को हमें तोड़ देना चाहिए हमें सही तरीके से सोचना चाहिए कि सही क्या है और गलत क्या है ये चीज हमारे सिक्षा पर भी लागू होती है अब जैसी कोई कौन सेफ है उसे हम समझते कि ये चीज इस तरीके से होत चाहिए और आगे देखते हैं विश्य वस्तों में दक्सता का विकास डवलप प्रोफीशियंसी इन सब्जेक्ट मैडर अब हम जो चीज हम पढ़ा रहे हैं जो विश्य पढ़ा रहे हैं उसके अंदर हमारी अच्छे से पकड़ होनी चाहिए और अगर हमें जरूरत पढ़े तो time to time समय के अंसार हमें उसमें विकास भी करना चाहिए नहीं नहीं चीजे आ रहे हैं उनको हमें सीखना चाहिए जैसे आज के समय में हमारे पास Facebook है Twitter है और इन चीजों का हमें घ्यान होना चाहिए जैसे YouTube है YouTube का हमें घ्यान होना चाहिए और जो टीचर उसको बताना चाह रखता है और उसे खुद में भी इंप्रूमेंट करना चाहिए और आगे इस इक्सार्थी को समझना ये बहुत ज्यादा जुरूरी है दोस्तों टीजर के लिए अंडर्स्टेंड दा लर्नर जो बच्चा पढ़ रहा है उसे हमें समझना बहुत जुरूरी है कि उसके उसकी थ चीजे हमें थोड़ा सा ध्यान में रखना जुरूरी है और जितना ज्यादा हम बच्चे को समझ पाएंगे उतना ज्यादा हम अपने टीचिक को बहतर तरीके से कर सकते हैं प्रभावी संचार कोशल इफेक्टिव कमनिकेशन सकील अब ये देखिए ये ये चीज भी होती है जो टीचर होता है कि बिल्कुल सीवियस होके पढ़ाएंगे की टीचर होते किहसी मजाग में पढ़ाएंगे जिससे बच्चे कहिलते रहते हैं यानि कि खेलने का मतलब उन्हें मजा आता रहता जब वो पढ़ते है ठीक है तो प्रभावी संचार कोशल का होना भी बहुत ज पढ़ाया था कि सिक्षक के इंद्रित क्या होता है जिसके अंदर सिक्षक ही सब कुछ निर्धारित करता है क्या पढ़ाना है कैसे पढ़ाना है कब पढ़ाना है ठीक है और छात्र के इंद्रित वह होता है जिसमें छात्रों का involvement होता है छात्रों से हम हमें पूछना चाहिए कि आपको कौन सा लेशन पढ़ाना चाहिए कौन सी यूनिट का कौन सा जो पारटा वो हमें शुरू करना चाहिए तो छात्रों की भी involvement होना बहुत जुरूरी है तो इसके अंदर क्या होता है कि जो अ कर्तव ये निश्टर अब देखिये ये चीज हमारी लागू होती है उसके उपर ज्लागू कहये सकते हैं अब हमारा टीचर शिर उसको अपना कर्तव या पता होना औसी है की मेरा कार्तव क्या अब दिखे ज़्यादातर हम सरकारी स्कूलों में क्या देखते कि जो तीछर वो अच्छे से नहीं पढ़ाते कई वार मैंने सुनाए परसनली सुना कि जो सरकार स्कूल के टीचर है वो कई वार ये कह देते कि आज मेरा पढ़ाने का मूड नहीं है आज मैं नहीं पढ़ाऊंगा तो इस तरह से बहुत सारी वो बाते करते लेकिन उनको कर्तव्य समझना चाहिए कि हमारा करतव्य क्या है सरकार हमें इतने 60-70-70,000 रुपई दे रहे हैं तो हमारा करतव्य बनता है कि हम उसके बदले में अच्छी एजुकेशन दे ऐसे बहानेवाजी ना करें तो उनको अपना करतव्य पता होना चाहिए सिक्षकों को और आगे दोस्तो संदेश नियम्मित करने के सिधानत अब इसके अंदर देखते दोस्तों इसके अंदर किस तरह से है अब देखिए इसके अंदर मुक्हे रूप से एक सब्द का यूज किया जाता है समार्ड स्मार्ट का मतलब होता है सensor specific विशेश कोई चीज हमें बतानी है और मेसरेवल यानि कि जो चीज हम बता रहे हैं उसको सही तरीके से काउन्ट जिसको अच्छे तरीके से समझगे के बत्चे कि हम क्या बता रहे हैं मेसरेवल का मतलब यह होता है अचीविवेल और ऐसी हमें चीज बतानी है जो बच्चा अचीव कर शके जो समझ इसके हमें कलास में ऐसी बात नहीं बतानी है जो बिल्कुल बच्चा समझी ना सके जो बिल्कुल उसके परहे बात हो वो नहीं बतानी हमें ऐसी बात बतानी है जो अचीविवेल हो और आगे रिलाश्टिक या थार्थवादी यानि कि जो यानि कि सही रूप से सही मायने में लागू होती हो वो चीज हमें बतानी है हमें कालपनिक चीजे ऐसी नहीं बतानी कि जो कहीं अस्तितों के अंदर ना हो हमें ऐसी चीजे बतानी है जो अस्तितों के अंदर हमारे नेचर के लिट होनी चाहिए यह नहीं है कि हम एक टोपिक को ले लिया वो एक दिन में पढ़ाना चाहिए लेकिन दस दिन उसके लगा रहे ऐसे करेंगे तो हमारा जो सलेवे सा वह बहुत जादा लंबा खिंच जाएगा ठीक है और आगे देखते हैं दोस्तों आगे भी कई तरह की ची देखने लोग, अब देखिए हमेल जो भासा जो येज वो एसी होनी चाहिए जो जो सभी को समझ में आ सकते क्टίν भासा का प्रयोग का मैं नहीं करना चाहिए उचीत पर परतिक हमें ऐसे सिंबल का ये जिससे बच्टे असानी से समझ कैं अब देखिर की कई तरह की चाज़ बच्चों के सामने तो हमें ऐसे पर्तिको का यूज करना चाहिए जो हमारे इंडिया में ज्याधा पर्चनल में हो जिन को ज्यादा बच्चे अच्छे से समझ सके आगे दोस्तों प्रासंगी का अभ्यास रिलिवेंट प्रैक्टिस अब इसके अंदर क्या होता है विद्ध्यारत्यों के रकक्स याम मान्षिक सत्र के अनुरूम रोप दिया जा सकता है जो हम प्रैक्टिस करवा रहे हैं गोस्तो फो ओई जो बच्चे आसानी से कर सके ऐसे निए कि हमें बहुत कठ प्रैक्टिस नहीं चाहिए और आगे दोस्तों हमारे पास सिक्षन विधिया और मीडिया के चैन अब देखिए जो हम टीचिंग विधी यूज़ करें और मीडिया यूज़ करें उसके अंदर हमें क्या सावधानी बढ़तने चाहिए अब देखिए सबसे पहला आता है इसके अंदर प्रासंगिक और उचित विधिया और मीडिया का चैन अब देखिए हमें ऐसे मीडियम का चैन करना चाहिए जो ज्यादा से ज्यादा बच्चों को सही लगे अब देखिए मान के चलते हैं कि हम बच्चों को कहने लगे कि हम आपको आज से यूटूब पे पढ़ाएंगे कलास के अंदर क हो सकता है ज्यादा तर बच्चों के पास मोबाईल ही रहा हो तो वो कैसे पढ़ पाएंगे ठीक है तो इस तरीके से हमें ऐसे विधी का यूज करना है जो ज्यादा से ज्यादा बच्चे उसमें इन्वोल्मेंट हो सके और असानी से उसको लेज़े सिक्षन विधियोर मीडिय के लिए प्रासंगिक हो ठीक है यह आप पढ़ लेना यहां पे हिंदी में दिया हुआ यह वही बाते जो दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ विधियो मीडिया का उप्योग यूज वेराइटी ओर मैथर एंड मीडिया यह कक्सिया सेक्षन में छात्रों को रूची बनाए रखने में निवस्ता को बचाने के लिए जुरूरी है अब देखिए इसके इंदर क्या है कि हमें समय समय पर हो सके तो जो हमारा पढ़ाने का तरीका है वो चेंज करके देखना चाहिए या फिर जैसे वो है ना सेटो बोक्स होते हैं सरकारी स्कुलों में अब तो सायद पत जाती थी तो हमें समय समय पर अलग-अलग मीडिया का यूज करना चाहिए ताकि बच्चों में रूची आ सके और वो अच्छे से पढ़ सके और आगे दोस्तों अच्छी गुणवता वाले मीडिया का उप्योग अब हमें जो भी हम मैटेरियल यूज कर रहे है तीचिंग म कुछ हमें कोशिस करने चाहिए कि सब कुछ अच्छा हो गुड क्वालिटी का हो अगर खराब क्वालिटी है उसके अंदर अच्छे से तस्वीर नहीं आरी और खराब आवाज आरी तो बच्चे क्या है कि बच्चे आगे से उस क्लास में जाने के लिए मना कर देंगे और व चाहिए कि मीडिया और शिक्षक पर्थक पर्थक है वो धान के लिए अगर चात्रों को एक वीडियो फिल्म दिखाई जाए तो उसके बाद पर उस पर चर्चा होनी चाहिए अब देखी जो चीज हम बच्चों को जैसे सेटो बोक्स पे दिखा रहे है तो उसको हमें बाद चीज है उसके साथ रिलेट करना चाहिए अपने सब्जेक्ट के साथ रिलेट करके उनको उधान देके बताना चाहिए कि देखे उस फिल्म में ये बात इस तरीके से बताई थी तो उस पे हमें विचार करना चाहिए ताकि बच्चों को लगे कि हाँ ये बात हमारे सिक्षन से related है तब ही हमारा जो classroom communication वो बहुत अच्छा होगा और आगे देखते दोस्तों अनुकुल सिक्षन वातावरन बनाने के लिए principle of creating conducting learning environment अब देखे वातावरन बनाने के लिए क्या सिध्धान्त होने चाहिए कक्ष्या में विद्यार्थियों की संख्या सीमित होनी चाहिए जो बच्चों की संख्या वो limit में होनी चाहिए ऐसे नहीं कि सो डेड़ सो बच्चे ले ले और उनमें अच्छे से पता ही नहीं चलरा कौन बच्चा क्या करना सोर भी बहुत ज्यादा हो जाता है तो limit होनी चाहिए कक्ष्या में बैठने की उचित वयवस्ता होनी चाहिए इसका मतलब क्या है कि जो सिक्सक है उसको बच्चों के साथ मैतरी पूर्ण संबंद स्थापित कर सकता है यह जरूरी नहीं है कर सकता है अब बच्चों को यह लगना चाहिए कि जो टीचर है वो सही है अब देखी ज्यादतर क्या होता कि जो बच्चे वो टीचर से डरते है पहले के टाइम में जो टीचर वो बहुत पीटते थे इस वज़े से बच्चे उनके पास नहीं आते थे और कुछ पूछने से भी कत्राते थे तो माहूल ऐसा बनाना चाहिए कि बच्चे डरेना कोई भी बात पूछे तो वो बिल्कुल आसानी से हमारे पास आसके परती कि आप यह कर सकते कि अगर किसी को special कोई question पूछना है कोई बात है तो वो आप हमें आधी छुटी के अंदर आके बता सकते हैं या फिर आप मेरा phone number ले सकते हैं अगर किसी को बात बतानी है तो वो बता सकते हैं या principle से कह सकते हैं या इस तरह का हमें सिस्टम बनाना चाहिए जिससे बच्चा बिल्कुल असानी से feedback देश के और आगे दोस्तों हमारे पास नमोन वेशन के लिए प्रेवित करना encouraging innovation अब बच्चे में ये चीज विक्सित करने चाहिए कि बच्चा नए नए चीज़े खोज के लेके आए अब देखे बच्चों को नए नए एक्सपेरिम बनाएगा उसको हम समानित करेंगे यानि कि encourage करना चाहिए बच्चे को आगे बढ़ने के लिए अब है परवल परवलन परदान करना providing referencement इसके अंदर क्या होता है कि बच्चा जो भी काम कर रहा है उसकी हमें परसंसा करने चाहिए उसका प्रुसकार करना चाहिए समाजिक मा करेंगे दो चार लोगों में कहेंगे कि आपका बच्चा तो बहुत अच्छा पढ़ता है और जब बच्चा आपने बारे में सुनता ना कि मेरे बारे में तो वो लोग है वो ऐसा कह रहे थे कि ये तो बच्चा बहुत अच्छा पढ़ता तो उसमें automatic आगे और आगे classroom communication के अंदर जो classroom communication है वो हमारा addutainment का होना चाहिए एड़िटेन्मेंट का मतलब होता है दोस्तों जो हम पढ़ा रहे हैं उसके अंदर शिक्ष्या भी होनी चाहिए और monogen भी होना चाहिए दोनों चीज़े including होनी चाहिए बहुत से ज़्यादा important है क्योंकि इसमें से कई वार question आ चुके हैं और दोस्तों अब हम बात करते हैं communication model की मुख्य रूप्चत communication के अंदर तीन model का जिकर किया गया है हमारे paper के अंदर वो है एक हमारा linear communication model है और दूसरा है interactive communication model और तीसरा है दोस्तों हमारे पास transactional communication model ठीक है तो इन तीनों के वारे में हम समझने की कोशिस करते हैं बिल्कुल असान भासा में समझने की हम कोशिस करेंगे और वैसे हमने यहां पर English Hindi दोनों language के अंदर दिया है आप देख सकते हैं देखी सबसे पहले हम करते हैं linear communication model जैसे कि इसके नाम से ही हमें पता चल रहा है कि linear मतलब एक line के इंदर चलने वाला communication the linear model behave is blue by its name where a sender encode a message by a channel and the message is decoded by the receiver देखी इसे हम एक simple भासा में समझने की कोशिश करते हैं इसके इंदर क्या होता है दोस्तो जो message दिया जता है एक व蓮क्ति के दवरा वह कि टेलिवीजन के अंदर क्या होता है कि हमारे पास इनफोर्मेशन आती है हम फीडवेक नहीं दे सकते टीवी के उपर और अगर हम फीडवेक देना भी चाहे तो वह क्या है कि जैसे पहले आपने देखा हुआ कि पहले के समय में जब टीवी पर प्रोग्राम आते थे तो हम फीडवेक देते थे अपने गाने की रिक्वेश्ट करते थे तो वह क्या है कि जैसे वीवी दिभारती हो गया अकासवानी हो गया तो उसके उबर हम अपना पत्र लिख के उनको बताते थे कि हमें ये गाना अच्छा लगता है ऐसे और अपनी पर्थी कुरिया ही देते थे यानि कि linear communication के अंदर क्या होता कि जो communication होता है वो सीधा direct होता है और उसमें feedback है वो बहुत कम मिलने के संभावना होते हैं अगर मिलता भी है तो वो बहुत लेट जाके हमने हमें feedback मिलता है तो इसकी खासियत ये होती है और इसको सबसे पहले इंट्रोड्यूज किया था यहां पर इंगलिस हिंदी में इसको पढ़ सकते हैं असानी से और अगर कोई problem आए तो वो आप हमसे पूच सकते हैं और यह देखें दोस्तों यह एक घुमा फिरा के भी दे सकते हैं examiner वो इसको convert करके दे सकते हैं जैसे की जो teacher है वो class के अंदर lecture देते जा रहा है देते जा दिए जा रहा है दिए जा रहा दिए जा रहा दिए जारा फीड़ेक नहीं ले रहा किसी का तो वह क्या होगा हमारा वो होगा linear communication model होगा क्योंकि वो feedback नहीं ले रहा ठीक है अपनी बात केवल बता रहा है ठीक है और आगे हम देखते हैं आगे हमारा दोस्तों interactive model of communication अब कि इसको भी हम असान भासा में समझने की कोशिश करते हैं अब देखिए इंट्रेक्टिव मोडल के अंदर क्या है कि इसके अंदर हम जो संदेश देते हैं उसका हमें फीडबेक जल्दी मिलने की सभावना होती है और जैसे कि हम इसे एक छोटे से एक्जामबल के जरी समझने क कि कोशिश करते हैं कि आज के टाइम में क्या है कि जैसे टिवी पर प्रोग्राम आते आज भी तो वह क्या करते कि वो कहते हैं कि लाइव हमें दूसरा इसका बहुत ही अच्छा उधान हम लेते हैं जैसे WhatsApp पे अब देखेए WhatsApp पे किसी ने कहा कि tell me दूसरा कह रहा है वह जो पहले वाला वैक्ति कह रहा है anything फिर जो दूसरा वैक्ति कह रहा है what are you doing now यानि कि इस तरीके से जो इसमें feedback है वो जल्दी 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 मिलता है और इसके अंदर क्या होता कि इसमें एक और खास्तियत यह होती है कि बारी-बारी से दोनों अपना conversation करते हैं अपनी बात करते जैसे पहले एक आदमी कुछ बात कहेंगा फिर दूसरा उसका reply देगा फिर पहले वाला आदमी कुछ पूछेगा फिर दूसरा उसका reply देगा यानि कि बारी-बारी से अपना communication करते हैं अपने वीचार अपनी भावनाव इच्छाओं को share करते हैं जैसे आप यह चैटिंग देख रहे हैं तो इसे हम क्या क्यट रहे का हो सकता है यहानि कि वरल में हो सकता है यह कि हम अपने बोस के साथ भी अफिसेल पात कर सकते हैं और अगे अथू हमारे पास transactional communication model अब देख Pale drive क्या होता है transactional communication model के अंदर आंगर हम एह साथ बहुत से लोगों के साथ बात कर सकते हैं और इसमें जो message हैं वो बहुत जल्दी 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 feedback होता है हमारा आमने सामने बैठ के कर सकते है या फिर video conferencing होती है हमारी उसमें हम कर सकते हैं जैसे कि यह आप एक picture देख रहे हैं इसके अंदर क्या है कि यह जो लोग है यह दूसरी जगह पर बै आने की जरूरत नहीं है अगर यह व्यक्तिक कुछ बात बता रहा है तो बीच में यह जो औरत है इसकी बात को काट सकती है पोश सकते हैं यह बात कैसे होगी क्या होगी तो इस तरीके से इसके इंदर communication होता है एक दूसरे के साथ और दूसरा हम इसके इंदर यह भी समझ सकत है कि जैसे कि यार दोस्तों बैठे हैं और वो एक दूसरे से बात चित कर लें दूसरे यह कुछ बात कहरा तो यह इसकी बात काट सकता है हसी मजा कर सकता है तो इसे हम क्या कहिंगे ट्रांजेक्शनल communication model कहिंगे और इसके अंदर यह नहीं कि अपने बारे का इंतजार करने क हमारा हो सकता है ठीक है और इसमें देखिए हमारे जो पेपर में आएगा क्वेशन वो किस तरह से घुना फिरा के देंगे वो यह देंगे कि जैसे कि कलास के अंदर डिसकसन चल रही है परसनोतरी हो रही है तो उसमें किस तरह का communication होगा अब देखिए अब आप बताईए मे वो इंट्रेक्टिव मोडल होगा ट्रांजेक्शन होगा या फिर लीनियर कमनीकेशन होगा किस तरह का communication मोडल होगा यह आप आंसर वीडियो डिसक्रिप्शन बॉक्स में लिखना इसी से आपका पता चले जाती आपने कितना क्या कुछ शीखा है तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और डिमेंट वोक्स में अपने वीच्एवर किसी लगी अगर कुछ कमी है तो वो भी हमें जरूर बताईए और दोस्तों अगर आपने अभी तक ह हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और घंटी का बटन जरूर दबाईए ताके आप हमारी आने वाली वीडियोज को सानी से देख सके थैंक्य दोस्तों